नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी को आपके अपने YouTube channel BSc Uttam study में। दोस्तों, बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2021 का रिजल्ट तो जारी कर दिया। रिजल्ट जारी होने के बाद कई सारे स्टूडेंट्स का सवाल है, कई सारे स्टूडेंट्स जो कि फेल हो चुके हैं, कई सारे स्टूडेंट्स जो कि एक से दो सब्जेक्ट में फेल हैं, कई सारे स्टूडेंट्स जो कि अपने अंक से असंतुष्ट है। ठीक है, आपको लगता है कि नहीं हमें मैथ में और भी नंबर मिलना चाहिए था। ठीक है, तो इस स्थिति में बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने स्क्रूटनी का आवेदन के लिए मौका दिया है। तो इस वीडियो में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा, सारा जानकारी आपको मिल जाएगा। जो भी चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब करके बगल वाले घंटी को ऑन कर लेंगे। ठीक है, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, दोस्तों के पास शेयर कर दीजिएगा। स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
पूरी तरह गुणवत्ता के साथ परीक्षा परिणाम की घोषणा की गई है। जिन लोगों का भी परीक्षाफल किसी कारण से उनकी आशाओं के अनुरूप नहीं रहा है या किसी कारण से उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए हैं, उन सभी लोगों को हम लोग संदेश देना चाहेंगे कि बिहार बोर्ड द्वारा इम्प्रूवमेंट का मौका सभी विद्यार्थियों को दिया जाता है।
मेरे घर पे मैंने बहुत प्रॉपर मेरा पेरेंट्स ने, मेरे भाई ने मेरा बहुत हेल्प किया और ऑनलाइन क्लासेस भी चलती रहीं। आगे चल के मैंने डॉक्टर बनने का सोचा है ताकि मैं लोगों की निस्वार्थ सेवा कर सकूँ। मेरा सपना अच्छा डॉक्टर बनने का है। मेरे फैमिली में मेरे पापा हैं जो कि एक हेडमास्टर हैं और मेरी मम्मी हाउसवाइफ है और मेरा भैया एक स्टूडेंट है।
यह हमारी नियमावली में है कि कोई भी विद्यार्थी, छात्र या छात्रा, यदि अपने परीक्षा परिणाम से संतुष्ट नहीं है तो वह पुनः परीक्षा में वो बैठ सकते हैं।
मेरी आइडियल कल्पना चावला हैं जो बहुत गरीब तबके से उठी थी और वो नासा तक गई इसलिए।
और यदि अगले बार आपकी तैयारी बेहतर होगी, यदि अगले बार आप और अधिक बेहतर उत्साह, लगन और मेहनत के साथ यदि आप परीक्षा देंगे तो निश्चित रूप से वैसे विद्यार्थियों को भी अच्छे अंकों और अच्छे प्रतिशत की प्राप्ति होगी।
और वो सारे लड़कियों की प्रेरणा स्रोत।
सभी विद्यार्थियों को पुनः एक बार बहुत बहुत शुभकामनाएं।
जैसा कि आप लोगों ने सुना, बतलाया गया है कि जिस किसी भी विद्यार्थी को उनकी इच्छाओं के अनुसार उन्हें अंक नहीं मिला है या एक विषय या किसी भी विषय के अंक से वो असंतुष्ट हैं, या कई सारे स्टूडेंट जो कि एक दो सब्जेक्ट में फेल हैं, ठीक है, तो इस स्थिति में वो स्क्रूटनी कर सकते हैं। तो आइए हम लोग नोटिस को फटाफट यहाँ पे पढ़ लेते हैं। ठीक है, बतलाया गया मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2021 में सम्मिलित यदि कोई विद्यार्थी अपने किसी एक विषय या किसी भी विषय के प्राप्तांक से संतुष्ट नहीं है तो वे उस विषय की उत्तर पुस्तिका के स्क्रूटनी हेतु वेबसाइट पर दिनांक 11/4/2021 से 17/4/2021 तक की अवधि में निर्धारित शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, यानी 11 अप्रैल से 17 अप्रैल तक आप लोग स्क्रूटनी के लिए आवेदन कर सकते हैं। प्रत्येक सब्जेक्ट का आपको सत्तर रुपये लगेंगे। ठीक है, जिस भी सब्जेक्ट का कराना है आप लोग करा सकते हो। ठीक है, मैथ का कराइएगा तो सत्तर, इस तरह से संस्कृत का प्रत्येक विषय का सत्तर सत्तर लगेंगे। ठीक है, ये सरकारी रेट है। उसके बाद आप लोग यदि जो कैफे में कराते हो तो उसका एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। ठीक है, खुद से आप लोग चाहते हैं तो खुद से भी कर सकते हैं। ठीक है, उसका भी जो कि चैनल पे आपको वीडियो मिल जाएगा। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।